होता है। सबसे पहले देखते हैं लीनियर पॉलिनोमियल के जीरोस और कोफिशिएंट में क्या रिलेशन होता है। तो लीनियर पॉलिनोमियल जिसकी जनरल फॉर्मेशन कुछ इस तरह से होती है ए एक्स प्लस बी जहाँ पर ए और बी कोफिशिएंट है और एक्स यहाँ पर वेरिएबल है। बी को हम कांस्टेंट टर्म भी कह सकते हैं क्योंकि इसके साथ कोई भी वेरिएबल नहीं है। तो जो लीनियर पॉलिनोमियल इस पॉलिनोमियल का ज़ीरो होगा वो किसके इक्वल होगा? तो इसका ज़ीरो इक्वल होगा माइनस में कांस्टेंट टर्म कांस्टेंट टर्म यानी कि बी तो माइनस कांस्टेंट टर्म को लिख सकता हूँ मैं माइनस बी ठीक है? अपॉन में coefficient of x coefficient of x क्या है यहाँ पर? ए तो माइनस बी बाई ए ठीक है? तो इसका ज़ीरो किसके इक्वल होगा? माइनस बी बाई ए के इक्वल होगा, ठीक है? इसको एग्जांपल से समझ लेते हैं यहाँ पर। एग्जांपल है थ्री एक्स प्लस में three x plus six equals to zero एक लीनियर पोलिनोमियल दिया गया है। तो सबसे पहले इसका ज़ीरो फाइंड करते हैं। ज़ीरो किसके इक्वल होना चाहिए? माइनस में कांस्टेंट टर्म अपॉन में कोफिशिएंट ऑफ़ एक्स तो ज़ीरो फाइंड करते हैं। ज़ीरो के लिए हमें एक्स की वैल्यू फाइंड करनी होगी। जो एक्स की वैल्यू होगी वही होगा ज़ीरो इस पोलिनोमियल का। तो एक्स की वैल्यू फाइंड करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री एक्स प्लस सिक्स को दूसरी तरफ़ भेजेंगे तो ये हो जाएगा माइनस सिक्स और उसके बाद थ्री को भी दूसरी तरफ़ भेजेंगे। थ्री एक्स के साथ मल्टीप्लाई में है तो उधर जाके डिवाइड में तो माइनस सिक्स थ्री जाके उधर डिवाइड में तो माइनस सिक्स अपॉन में थ्री तो थ्री से कैंसिल करेंगे। थ्री वन ज़ा थ्री और थ्री टू ज़ा माइनस, ठीक है, माइनस टू। यहाँ पर माइनस है तो ये माइनस एज it is रहेगा और थ्री टू ज़ा हो जाएगा सिक्स। तो ज़ीरो क्या आया? माइनस टू। ये किसके इक्वल होना चाहिए? माइनस बी बाई ए, यानी कि माइनस में कांस्टेंट टर्म। कांस्टेंट टर्म क्या है यहाँ पर? सिक्स। तो ये इसको हम लिखेंगे माइनस में, ठीक है, क्योंकि माइनस साइन जो है वो पहले से ही लगा हुआ है। तो माइनस में सिक्स अपॉन में कोफिशिएंट ऑफ़ एक्स एक्स का कोफिशिएंट क्या है यहाँ पर? एक्स का कोफिशिएंट है थ्री तो माइनस सिक्स अपॉन में थ्री इसे हम कैंसिल आउट करेंगे तो बिल्कुल सेम आएगा थ्री वन ज़ा थ्री और थ्री टू ज़ा सिक्स ठीक है? माइनस जो साइन है माइनस सिक्स के साथ है तो माइनस टू तो यहाँ पर भी माइनस टू है और यहाँ पर भी माइनस टू है तो यही रिलेशन होता है लीनियर पोलिनोमियल के जीरोज और इसके कोफिशिएंट में, ठीक है? अब देखते हैं क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के जीरोस और इसके कोफिशिएंट में क्या रिलेशन होता है। तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल जिसका जनरल फॉर्मेशन कुछ इस तरह से होती है ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स प्लस में सी इक्वल्स टू ज़ीरो जहाँ पर ए बी और सी ए कोफिशिएंट है और एक्स जो है वो वेरिएबल है और सी को हम कॉन्स्टेंट टर्म कह सकते हैं क्योंकि इसके साथ कोई भी वेरिएबल नहीं है। ठीक है? तो इसका, इसके दो जीरोज आएँगे क्योंकि डिग्री दो है, ठीक है? अगर डिग्री एक होगी तो एक ज़ीरो आएगा, अगर डिग्री दो है तो दो जीरोज आएँगे तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल की डिग्री होती है टू तो इसके दो जीरोज आएँगे। और वो दो जीरोज जो होंगे, अगर हम उनका सम करेंगे या फिर कह सकते हैं उन्हें जोड़ेंगे तो सम ऑफ़ जीरोज उन दोनों जीरोज को जोड़ेंगे तो वो किसके इक्वल होगा? माइनस में कोफिशिएंट ऑफ़ एक्स अपॉन में coefficient of x square minus coefficient of x क्या है? एक्स का कोफिशिएंट है बी तो हम इसे लिखेंगे माइनस में बी अपॉन में coefficient of x square x square का कोफिशिएंट है तो सम ऑफ़ जीरोज किसके इक्वल होगा? माइनस बी बाई ए के इक्वल होगा। ठीक है? इसी तरह से प्रोडक्ट ऑफ़ जीरोज अगर हम उन जीरोज का प्रोडक्ट यानी कि उन जीरोज को मल्टीप्लाई करेंगे तो वो किसके इक्वल होगा? कांस्टेंट टर्म अपॉन में coefficient of x square constant term यहाँ पर क्या है? सी और एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है? ए तो हम कह सकते हैं सी बाई ए प्रोडक्ट जो होगा जीरोज का वो होगा सी बाई ए ठीक है? ये रिलेशन होता है क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल्स के लिए।
अब जो ये जीरोज आए हैं, इनका एक एग्जांपल देख लेते हैं इनको वेरीफाई करने के लिए। तो एग्जांपल है यहाँ पर एक्स स्क्वायर प्लस में थ्री एक्स प्लस में टू इक्वल्स टू ज़ीरो ये एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है तो इसके जीरोज को फाइंड करेंगे हम फैक्टराइजेशन मेथड से। तो इसके फैक्टराइजेशन अगर आपको आते हैं, आप क्लास नाइन्थ में ये सब चीज़ें कर चुके होंगे। अगर आपको आते हैं तो अच्छी बात है, अगर नहीं आते हैं तो कमेंट कीजिए, उसके लिए फिर मैं एक अलग से वीडियो बनाऊँगा। तो इसके फैक्टर्स करेंगे, इसके फैक्टर्स कुछ इस तरह से होंगे एक्स स्क्वायर प्लस में x plus two x plus two ठीक है? तो पहले जो है एक्स स्क्वायर प्लस एक्स इसमें से हम कॉमन लेंगे। कॉमन यहाँ से क्या आ रहा है? एक्स तो ये आ जाएगा एक्स प्लस में वन और उसके बाद क्या है? टू एक्स प्लस टू तो इसमें से हम क्या कॉमन ले सकते हैं? इसमें से कॉमन ले सकते हैं हम टू तो ब्रैकेट में आएगा एक्स प्लस में वन तो इसके फैक्टर्स क्या हो गए? इसके फैक्टर्स हो गए एक्स प्लस वन और एक्स प्लस में टू तो फैक्टर्स हो गए एक्स प्लस में वन और एक्स प्लस में टू और इन्हीं फैक्टर्स से हम जीरोज निकालेंगे, ठीक है? जीरोज का मतलब क्या होता है? एक्स की वैल्यू तो एक्स की वैल्यू यहाँ से क्या आएगी? एक्स प्लस में वन इक्वल्स टू ज़ीरो तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी? माइनस प्लस वन को दूसरी तरफ़ भेजेंगे तो ये हो जाएगा माइनस वन और इसी तरह से x plus two x plus two equals to zero तो एक्स के अलावा जो भी है उसको दूसरी तरफ़ भेजेंगे, यानी कि प्लस टू को दूसरी तरफ़ भेजेंगे तो ये हो जाएगा माइनस टू। तो दो जीरोज जो आए हैं क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के, वो है माइनस वन और माइनस टू। अब इसे वेरीफाई करते हैं, जो भी ये रिलेशन दे रखा है सम ऑफ़ जीरोज और प्रोडक्ट ऑफ़ जीरोज। तो सम ऑफ़ जीरोज क्या होता है? माइनस बी बाई ए। तो सम माइनस वन प्लस में माइनस टू, तो सम करेंगे इनका माइनस वन प्लस में माइनस टू। अगर इनका सम करेंगे तो किसके इक्वल होना चाहिए? माइनस बी बाई ए, यानी कि कोफिशिएंट ऑफ़ एक्स। एक्स का कोफिशिएंट क्या है यहाँ पर? थ्री, तो यहाँ पर माइनस कोफिशिएंट ऑफ़ एक्स है, तो माइनस थ्री लिखेंगे इसे, ठीक है। माइनस थ्री अपॉन में coefficient of x square. X square का कोफिशिएंट क्या है यहाँ पर? कुछ भी नहीं है तो वन होगा, ठीक है, तो वन, और डिनोमिनेटर में वन लिखने की जरूरत नहीं है, तो minus one plus minus minus, तो minus one minus two equals to minus three. Denominator में वन लिखने की जरूरत नहीं है, तो ये भी माइनस का ये भी माइनस का है, तो ये दोनों प्लस के हो जाएँगे और साइन रहेगा माइनस का ही, तो minus three equals to minus three. ये सम ऑफ़ जीरोज वाला जो कॉन्सेप्ट है, ये वाला जो रिलेशन है, ये तो हो गया यहाँ पर वेरीफाई, क्योंकि दोनों इक्वल आ रहे हैं। अब देख लेते हैं प्रोडक्ट ऑफ़ जीरोज का रिलेशन। प्रोडक्ट ऑफ़ जीरोज यानी कि मल्टीप्लाई, तो माइनस वन मल्टीप्लाई में माइनस टू, तो माइनस वन मल्टीप्लाई में माइनस टू, ये किसके इक्वल होना चाहिए? कांस्टेंट टर्म यानी कि सी अपॉन में कोफिशिएंट ऑफ़ एक्स स्क्वायर यानी कि ए, मतलब सी बाई ए, तो कांस्टेंट टर्म है यहाँ पर टू, तो इसकी किसके इक्वल होगा? टू अपॉन में एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट यानी कि ए, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है वन, और डिनोमिनेटर में वन लिखने की जरूरत नहीं होती है, तो माइनस माइनस प्लस और टू वन ज़ा टू, तो ये आएगा प्लस का two equals to two upon में वन यानी कि टू, तो प्रोडक्ट ऑफ़ जीरोज भी है वही इक्वल आ रहा है, ठीक है। ये रिलेशन होता है, आपको ये जरूर ध्यान रखना है सम ऑफ़ जीरोज और product of zeros quadratic polynomial के लिए, क्योंकि ये एग्जाम में आपसे बहुत बार पूछा जाएगा।